प्रॉब्लम्स उनके उपर बच्चो करेंगे ठीक है तो इसी तरीके से बच्चो साथ में बने रहें और सीखे बच्चो करेंगे बहुत ही अच्छा से कि किस तरीके से जो है पुटेंशल का कॉंसेट बिल्ड अप किया जाता है तो चलिए आगे बढ़ते बच्चो तो अगर आपने अभी तक इजी मैश चैनल या प्राइड बिन टूटोरिल्स के आपको इंस्टॉल नहीं किया बच्चो ते सब फटा फट कर लिजे और हम बढ़ते बच्चो बहुत काम है मारे पास तो चलिए इस समय हम लोग ऑलेक्ट्रिक पोटेंशल में बढ़ बढ़ें तो सबसे पहले हम लोगों ने कई cases बच्चो कल भी देखे थे और आज भी देख रहे हैं तो आज सबसे पहला case जो जा रहें देखने वो है कि electric potential का calculation बच्चो due to charge disk due to charge disk at axis और बच्चो इनका जो मैं proof कराता हूँ या आपको आना चाहिए और साथ में आपको formula तो अच्छे से बिलकुल तगडे से याद रहने चीए because अगर formula ही नहीं याद है तो फिर कैसे करोगे तो फिर ना हो potential due to charge disk at axis तो आपको पता है कि आप डिस्क को किस तरीके से बच्चो create करते हो डिस्क को create करने के लिए आपको element लेना होता है ठीक है you have to take the element और element किसका लेते हो ring का और ring का आपने potential निकाल लिया है ठीक है ring का potential आपने निकाल लिया है तो r radius पर या x radius पर अगर हम लोग यहाँ x radius ले ले ठीक है चलिए फटा फट करेंगे बच्चों लो x radius लेके dx इसकी width ले ले इस ring की ठीक है और यह दूरी जो है हमारी यहाँ से वो है r अगर तो हम इस ring की वज़े से पहले यहाँ पर potential लिखेंगे तो कली आपने सीखा कि potential के लिए ring के लिए potential लिखना कोई बड़ी simple होता है तो क्या लिखते है direct formula होता है बच्चों की vp is equal to kdq kdq upon under root r square plus x square ठीक है तो अगर आप यह dvp लिखें तो this is kdq divided by r square plus x square अब यह dq कैसे लिखा जाता है that is very important dq लिखने के लिए हम लोग charge density यहाँ पर मान रहे है sigma sigma को multiply करेंगे देखिए इसका जो circumference है x radius है तो यह circle है इसका circumference किता हो जाएगा 2 pi x और width कितनी है बच्चों यह तो length हो गया इसने portion की वज़े से बच्चों potential लिख रहा है हम लोग इस समय तो sigma और साथ में देखिएगा 2 pi x dx यह हमने लिख दिया है dq और यहाँ पर हमारे पास k और यहाँ पर under root r square plus x square तो यह dvp clear है यह dvp है अब इसी को integrate करेंगे हम लोग तो हमें vp मिल जाएगा ठीक है इसी को integrate करेंगे तो हमें dvp मिल जाएगा तो let's go for integration तो यहाँ पर हमें dvp और 0 से vp ठीक है 0 से vp यह vp लिख दो direct ठीक है इतना क्यों potential ने ना vp लिख लो और 0 से r आपको integrate करना पड़ेगा बच्चों sigma by 2 epsilon not आप यहाँ से बाहर ले सकते ह क्यों क्यों कि यहाँ पर मैंने क्या किया है देखिएगा 4 pi epsilon not यहाँ पे sigma है यहाँ पे 2 pi x dx है और यहाँ पर आपके पास under root r square plus x square तो pi से pi cancel हो चुका है इस 2 से आप 4 को cancel कर रहे हैं तो sigma x upon 2 pi epsilon not तो sigma by 2 epsilon not x dx upon under root जो है हमारे पास x square plus r square है ठीक है तो x dx under root r square plus x square 0 से r है और vp is equal to sigma by 2 epsilon not अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे r square plus x square को हम लोग t square ले रहे हैं बच्चों तो यहाँ पर आप देखेगा कि 2x dx is equal to 2t dt तो अब यह 2,2 तो गया तो यहाँ पर तो हमारे पास हो जाएगा t dt और under root r square plus x square यह t है और यहाँ पर x को 0 रखोगे जब x को 0 रखोगे तो t की value r आएगी t की value क्या आएगी बोलो t की value क्या आएगी r आएगी और यहाँ पर जबाब value रखोगे तो x को r रखोगे r रखोगे तो r square प्लस r square है ठीक है तो यहाँ पर आपके पास आ रहा है t की value x और यहाँ पर आ रही वैल्यू अंडर root r square प्लस r square यह आ रहा है तो यहाँ पर आपके पास sigma by 2 epsilon not अब यह t से t आपका cancel हो गया t से t क्या हो गया आपका cancel ठीक है तो अब यह t के वाल आ जाएगा और बस आपको यह limit रखनी है यहाँ पर तो आपका जो answer आएगा बच्चों वह कितना आएगा देखो बहुत ही सिंपल है sigma by 2 epsilon not और यह t आया ट की जगे पहले हम रखेंगे under root r square plus r square minus आप यहाँ पर x रखेंगे तो यह कितना आ जाएगा x square x के वल x ठीक है तो यह है आपका sigma by 2 epsilon not यह आपकी जो है एक second x को 0 रखा था ना आपने तो यह r है r ठीक है और t को capital r रख दिया था x तो fix है x तो fix है नहीं x ही variable r fix है ठीक है हाँ तो r से और x को capital r रख दिया था ठीक है अब सही है x को 0 रखा था दो r आया बच्छो और जब हम लोगों ने x को रख दिया है capital r तो r square plus capital r square r square minus r तो यह formula है याद रखना है आपको sigma by 2 epsilon 0 bracket में आपके पास है r square plus r square minus r तो यह है आपका potential from disk तो disk के potential का formula है इसको आपको ढंग से याद कर लेना है ठीक है electric field का भी formula आपने पढ़ा है उसको भी याद रखना है तो चले बच्चो अब इसी तरीके से अब हम लोग hemispherical cell के लिए निकालेंगे hemispherical cell के लिए potential बच्चो निकालेंगे तो इस तरीके से हमारे पास अब यह बहुत ही simple है simple क्यों है क्योंकि जो charge फैला हुआ है उस यहां पर पता है कि हर जगे से जो charge की दूरी है वह सेम है हर जगे से charge की जो दूरी है वह सेम अच्छा एक चीज जो याद रखनी चाहिए सबसे पहले heading लिख देता हूं में that is potential due to due to hemispherical cell potential due to hemispherical cell यह लिख देता हूं है heading potential due to hemispherical cell इसकी वज़े से potential हमको लिखना है तो अब electric field at center अगर आपको बोला जाए तो that is nothing but sigma by 4 epsilon 0 यह याद करने के लिए आपको बोला गया था कि hemispherical shell की वज़े से जो electric field होती है वो sigma by 4 epsilon 0 होती है अब बात आती है कि potential लिखी जाए तो potential कैसे लिखेंगे वही तो देखो अगर dq charge कहीं पर भी मैं आपकी जो भी इसका radius है that is capital R क्योंकि यह shell जो है इसकी दूरी हर charge की जो है वो capital R होगी तो V is equal to k times dq by capital R तो अब हम लोग यह तो dvc है उस छोटे से charge के वज़े से तो integration करेंगे बच्छों तो vc is equal to k by r और integral जो है वो dq है तो यह कितना आता है k by r into q होता है ठीक है तो vc जो आता that is k by r तो 1 upon 4 pi epsilon naught 1 upon 4 pi epsilon naught r और q को क्या लिखोगे आप बताओ q को sigma के terms में लिखोगे charge density तो यह आधे sphere का कितना होता है 2 pi r square surface area होती है तो 2 pi r square से आप multiply कर दो तो pi pi cancel 2 से 4 cancel तो यह आता है आपका sigma r r से r cancel obviously r से r cancel so this is sigma r divided by 2 epsilon naught तो जो potential at the center है this is sigma r divided by 2 epsilon naught ठीक है that is the potential at the center अब देखे एक special case इसके अंदर रहता है जो आपको पढ़ना है कि कोई part of the shell से अगर आपसे potential पूछा जाते हो पार्ट of the shell मतलब मैं एक sphere पहले बना लेता हूं dash dash करके white है पूरा portion ठीक है अब इसमें से आपको क्या करना है इसमें से आपको क्या करना है इसमें से आपको इतना portion इस इतने portion shell के लिए इतने portion shell के लिए आपको निकालनी है potential at the center c तो वो shell कैसे define किया जाता है इस angle theta की वज़े से इस shell define किया जाता है ठीक है यह angle theta जो है यह shell के लिए आपको define किया जाता है this is angle theta that has been defined for the shell तो अब देखें आप कि ec तो यहां पर देखें कि इसकी वज़े से हमें electric field लिखनी है बहुत सारी question आ जाते है तो अब इसका derivation तो नहीं हम लोग course में लेकिन आपको किसी portion of the इसकी वज़े से वहां पर क्या हो था कि sigma by 4 epsilon not था आपके उसके लिए क्या कहते हैं hemispherical shell के लिए electric field तो इसके लिए कितनी होगी यहां पर मैं potential के बारें बात नहीं कर रहा हूं अच्छो electric field के बारें बात कर रहा हूं तो sigma by 4 epsilon not sine square theta यह है यह formula आपको याद रखना है ठीक है तो objective questions या कोई भी question आगया आपका short question तो आप अराम से इसको कर सकते हैं अब यहां पर एक figure आपको दिया गया है अब यहां पर एक figure आपको दिया गया है और इस figure में क्या होता है बच्छो यह portion है ठीक है तो अब देखेगा आप अब देखेगा यहां से सेंटर से अगर हम लोग यहां पर आंगल देखें तो यह आप देखेगा कि 45 डिगरी है और यह हमें यहां से पताई कि this is nothing but 30 डिगरी तो वो 45 डिगरी और यह 30 डिगरी है और यहां पर आपके shell के उपर ऐसे plus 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 है इतने portion के लिए आपको देखो इधर से और पूरा और आपके पास नहीं है यह सब नहीं है जो portion white से है वो नहीं है कि एवल यह जो yellow से दिख रहा है आपको इसकी वज़े से electric field निकालने है ठीक है इसकी वज़े से electric field निकालने है तो देखें आप इधर 30 डिग्री है इधर 45 डिग्री है और जो formula है किसी भी portion की वज़े से वो है sigma by 4 epsilon 0 sin square theta तो बताओ sin square 45 बढ़ा होगा कि 30 बढ़ा होगा बोलो बोलो ठीक है तो sin square 45 बढ़ा होगा कि sin square 30 बढ़ा होगा तो obviously sin square 40 बढ़ा होगा तो इसकी वज़े से जो electric field यहाँ पर center पर होगी वो इस direction में होगी तो मैं इसको even बोल देता हूँ इधर जो electric field है वो even है और इधर क्योंकि यह vector quantity है इधर जो electric field है वो है e2 ठीक है तो net electric field जो आएगी that is e1 minus e2 तो आप formula लगाएंगे तो sigma by 4 epsilon 0 इसकी वज़े से क्या होगा sin square 45 degree और यहाँ पर minus sigma by 4 epsilon 0 यहाँ पर जो आएगा that is sin square 30 degree अब sin square 45 is 1 by 2 और sin square 30 is 1 by 4 तो answer जो आएगा that is sigma by 4 epsilon 0 यहाँ पर आएगा 1 by 2 minus 1 by 4 तो अब हम लोग उपर नीचे 2 से multiply कर देंगे तो यह आजाएगा 2 by 4 minus 1 by 4 तो q by 16 epsilon 0 आपका answer आजाएगा क्लियर है क्या answer आजाएगा बच्चो पहरे बच्चो q by 16 epsilon 0 will be your answer चलिए next बढ़ते हैं हम लोग question number 1 के बाद question number 2 very very important बच्चो question है यह इसको आपको अच्छे से आना चाहिए potential due to system of cells potential due to potential due to system of cells potential due to system of cells और cells कैसी है हमारी conducting cells है ठीक है यानि कि electron सब surface पे रहते हैं अब यहां पर हम लोग cell बनाते हो अच्छो तो एक यह inner shell है फिर इसके उपर एक और शेल है शेल जानते हो ना वह जिसका hollow hollow होता हो अंदर से केवल लोहे का पत्तर है उसको बनाए गया ठीक है तो अब देखेगा यहां पर हम लोगोंने q1 charge डाला वच्चो q1 charge इस वाले शेल के उपर डाला है जिसकी radius r1 है इसकी radius r1 है इसके उपर हम लोगोंने q1 charge डाला है और सुनिएगा बच्चो और इसके उपर हम लोगोंने charge डाला है q2 और इसकी जो radius है यहां कहीं बीच में इसकी जो radius है वो R2, इसकी जो radius है वो R1 है, ठीक है अब तीन points पे अपने को potential निकालना है, P1, एक P2 यहां कहीं बीच में, एक पहले shell के अंदर, एक पहले और दूसरे shell के बीच में और एक बाहर, इसको R का function लेना, R का function मतलब यह दूरी R मानके फिर करेंगे, यह दूरी R मान के फिर ए small r, अब हमें 3 portion यानि कि VP1 हम लोग कैसे आप से question पूछा जाएगा, VP1 के लिए आप से question पूछा जाएगे, कि R जो है, R मतलब यहां से लेके R वो लोग बोलेंगे, तो वो R जो है, वो R1 से छोड़ता है, तो फिर पूछ रहें, बताइए VP1 की value क्या हो, फिर वो बहुत बढ़िया हुआ, अब VP2 बताओ, तो फिर वो बोलेंगे, R जो है, आपका R2 से less है, पर R1 से जादा है, तो कैसे पूछेंगे भई, कि इस से बाहर और उस से अंदर, तो R1 और R2 से बीच में क्या value होगी, VP3 क्या होगा बच्चों, जब आपकी R की value जो है, वो R2 से ज़्यादा होगी, तो क्या value हो, तो यह VP1 है, यह VP2 है, यह VP3 है, तो VR graph भी discuss करना बच्चों इसका, discuss VR graph, ठीक है, मतलब graph कैसा बनेगा, V versus R graph, यह आपको graph भी इसका बनाना है, तो देखें, हम लोग बाहर के point से शुरू करते हैं, तो जब कोई चीज बाहर होती है, जब उन चार्ज को हम लोग center पे assume करते हैं, ठीक है, कली हम लोग ने proof किया है इसका, ठीक है, तो यह Q2 और Q1 जो charge है, you will be assuming them that they are lying at the center, and you are writing the potential from that point, as a point system, उसको एक point system मान के, आप जो है potential लिखेंगे, तो VP3 जब आप लिखने जाएंगे, तो आप लिखेंगे, K times, क्या लिखोगे, Q1 plus Q2 divided by, कितनी दूरी है, यहां से बोलिए, R, तो VP3 will be given as K times Q1 plus Q2 divided by a small r, ठीक है, तो आगे आपको, अब जब आप VP2 पे जाते हो, VP2 पे, तो VP2 पे क्या करना है, जो अंदर लिखा है, जो अंदर है, अंदर point है, मतलब इसके उपर charge Q1 दिया न, तो यह charge आपको center पे assume करके, यहां की दूरी को R मांते हुए लिखना पड़ेगा, के Q1 divided by small r, गोलो भई, के Q1 जो अंदर है, उसको center बहाँ, जो बाहर है, जो बाहर है, उसका क्या करें, उसकी potential लिख दें, इस point की potential उसकी लिख दें, that is K times Q2 divided by capital R2, तो यह हो जाएगा, इसका point 2 का potential, यहां पर कितनी potential है, बस वो लिख दो, ठीके, क्योंकि आप देखो, आपको charge को पहले यहां तक लाना होगा, तो यहां तक लाने में आपका इतना work done हो जाएगा, ठीके, फिर इसकी वज़े से, यहां पर इतना potential, इतना और work done आपको करना पड़ेगा बच्छो, इस charge को लेकर आने के लिए, तो वो हो जाएगा, के Q1 by R, ठीके, तो समझ में आरी बाद, तो यह VP2 potential हो गया है, अब VP1 कैसे लिखेंगे, तो देखो, इसके लिए दोनो charge बाहर है, इसके लिए दोनो charge बाहर है, बता होई, क्या करोगे, तो वही दोनो charge बाहर है, तो इस point को potential लिखेंगे आप, जो की कितना होता है, क्यू 1 divided by R1, इस cell के उपर अगर potential लिखना हो, तो क्यू 1 by R1, और इसका potential क्या है, क्यू 2, वही आप बाहर वालों का बस, जहां पे हैं, वहां का potential लिख दो, तो VP1 will be given as क्यू 1 upon R1, प्लस क्यू 2 upon R2, that is your potential, अब इसका graph कैसे बनेगा, बहुत ही सरल है, ध्यान से बस सुनिये, पहले हम लोग P3 point ले लेते हैं, ठीक है, एक काम गरो, पहले R1 पे कितनी potential है, देखिए R1 तक potential constant है, आप देखिए, यहां पे अगर आप जाएं, तो potential कितनी है, हर जगे, हर जगे potential बच्चों इतनी है, यही potential है, VP1 वाली ही potential है, हर जगे, पूरा जब तक आप यहां पर नहीं पहुझ जाते हैं, तब तक ही potential है, तो R1 डिस्टेंस तक आपकी potential यह है, ठीक है, यह कितनी है, constant value, यह हम इसको नाम दे देते हैं, 181 वाली potential को नाम क्या दे देते है, वP1, उसके बाद क् एक फिक्स पोर्शन है इसके अंदर वी पी टू के अंदर यह वाला फिक्स पोर्शन है लेकिन उसके बाद घटने लगता KQ1 तो ये थोड़ा सा आपका नीचे की तरब जाएगा तो ये थोड़ा सा आपका नीचे की तरब जाएगा तो ये ग्राफ आपका यू कुछ नीचे जाएगा ठीके तो ये यू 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 इंफिनिटी को चला है ठीक है तो clear है यहां पर भी देखिए 1 by r का function था तो इस तरीके से यहां पर भी देखिए 1 by r का ही function है यहां पर एक fix constant हो किवल इतनी portion से गिर रहा है यहां पर k times तो थोड़ा ज़्यादा गिर रहा है यह तो constant रही आरवन constant r2 k q1 तो बस constant y is equal to constant का graph बना ठीक है तो clear है भाई बता चल गया आपको बहुत ध्यान से करने वाली चीज थी कर लिया आपने तो चलिए हम लोग question number 3 potential due to point charges हम लोग लिखने जा रहे है question से हम लोग लिखेंगे potential due to point charges तो यह है a यह है b यह है c यह है d ठीक है अब यहाँ पर देखेंगे अब ठीक है तो a b c d तो potential due to point charges तो a पर potential निकालना है o पर potential निकालना है कहां कहां निकालना है तो a point पर potential निकालना है और एक o point पर potential निकालना o कौन है यह intersection of square है अब यहाँ पर charges कहां रखें वो मैं आपको बता दू तो b पर एक charge रखा है plus q c पर एक charge रखा है plus 2 q और d पर एक charge रखा है plus 3 q तो कैसे potential लिखते हैं तो पहले आपको distance पता उन्ची कि इसकी distance l दी गई है यह सब l because it's square फिर यह root 2 l हो जाता भाई लोग डाइगनल की लेंथ कित्ती हो जाती पता ही होगा आपको root 2 l तो यह सब बात है आपको और फिर root 2 l को 2 से divide कर दोगे तो l by root 2 हो जाएगा यहां से center से दूरी कित्ती हो जाएगी l by root 2 हो जाएगी अगर कहीं से center से लेनी और पूरे diagonal की length लेनी तो root 2 जाएगी इसा पता ही होगा आपको अब हम लोग वी यह लिखने जा रहे हैं तो ध्यान से देखेगा कि वी यह कैसे लिखा जाता है ठीक है बच्छो शुरू भी कर दिया हमने वी यह लिखना अब ध्या नहीं है और point charge का जैसे लिखते हैं वैसे लिखिए इसके लिए k2q charge है और length कितनी root 2L नीचे root 2L लिखना है बोलो यह कोई दिक्कत इसके लिए k3q divided by L तो यह पूरा add कर लोगे तो यह आएगा 4kq by L और यह आजाएगा 2kq by root 2L तो यह हमारा VA आजाएगा ठीक है तो इस तरीके से potential हम लोग यहां पर solve कर ले रहे हैं बाकिया आपको क्या करना है root 2 से उपर नीचे multiply कर लो ठीक है तो फिर आप देख लो कि kq by root 2L common ले लो तो यहां पर आपके पास आएगा 4 root 2 plus 2 ठीक है क्या आएगा 4 root 2 plus 2 यह आपका potential आजाएगा clear है अब O से लिखना है O पर लिखना है तो एक ही वज़े से तो कोई potential होगा नहीं तो अब लिखना सुरू करते हैं समझ में आ रहे हैं न वही कैसे लिख रहे हैं लोग तो देखे यहां से तो 0 है यहां पर चार्ज है बच्चों यहां पर L by root 2 distance हो जाएगी यह यहां भी यह भी L by root 2 यह भी L by root 2 तो सब चार्ज आड कर लो क्योंकि सब का तो वही है 3,2,Q,5,6 सब तो बराबर दूरी पे है न तो K 6Q 6Q not है यहां root 2L जो भी है Q ऐसा है 6Q divided by root 2L root 2L थोड़े न दूरी है L by root 2 दूरी है ठीक है कितनी दूरी है L by root 2 दूरी है तो यह root 2 उपर चला जाएगा तो क्या बननेगा 6 root 2Q by L 6 root 2Q by L तो यानि कि 6K root 2Q by L यह आपका जो है midpoint O पे आपका potential है तो चलिए अब हम लोग next concept पे जाते हैं that is relationship between relationship between field and potential तो अब आपको कैसे देखे तो relation सब पहले तो मैं relation आपके लिए लिए लिख देता हूं बच्छों तो वी एफ minus vi that is what minus of integral e dot dr ठीक है तो यह scalar quantity है तो minus e dot dr और integral ठीक है अब यहाँ एक बात आपको यह minus sign क्या बताता हैं what is the significance of this minus sign यह पूछा जा सकता है तो in the direction of electric field यह क्या बोल रहा है कि in the direction of electric field potential decreases in the direction of field potential क्या हो जाता है decrease करता है potential decreases ठीक है तो in the direction of field potential decreases फिर next क्या है e दूसरा क्या है अब देखो इसी को हम लोग ऐसे लिख सकते है dv minus ठीक है ऐसे dv लिख सकते इसको minus integral e dot dr ऐसे लिख सकते हैं अब यह second हम लोग यहाँ से बनाएंगे अब एक चीज को बहुत ध्यान से देखना एक नया formula यहाँ से create करेंगे अच्छे से करते हैं ठीक है यह first यह point इसके लिए note potential और electric field अगर electric field आपको vector form में दी गई हो तो आप इस तरीके से potential निकाल सकते हैं अब हमें क्या पता है बहुत ध्यान से समझिएगा we know we know work done by conservative forces is equal to minus delta u and that is nothing but ui minus uf क्या होता है uf minus ui होता है delta का मतलब क्या होता हमें सा final से initial minus भेजोगे तो ui minus uf तो अब conservative force है हमारा electrostatic force field तो अब उसके द्वारा work done अगर लिखोगे तो force of electric field dot dr वेक्तर भया यह होता है और जो यह है यह potential वगेरा लिखा जाता है charge into vi minus vf ठीक है यू वरावर qv नहीं पता हो तो class 10th में पढ़े होता है energy is equal to charge into voltage याद करो याद भी कलो कभी कभी है अब देखे vi minus vf vi minus vf is equal to integral fe dot dr divided by 1 upon q naught ठीक है फोल दो अच्छो अब देखो इसको मैं अंदर भेज दूँगा because it's a constant thing अभी देखना formula कैसे उचल उचल गया आएगा fe dot q naught dot dr अब ये क्या है वही f by q क्या होता है force divided by q electric field तो vi minus vf बच्चो इस equal to integral e dot dr लेकें हम क्या लिखते vf minus vi तो minus एक कॉमन आएगा minus इधर भेज दो तो vf minus vi is equal to minus of integral e dot dr ठीक है e dot dr तो clear है भाई तो कर लोगे तो ये proof होगे आपका पहला proof तो first proof कर लिया हम लोगों ने कि vf minus vi is equal to minus of integral e dot dr तो ठीक है याद रहेगा बच्चो प्रूफ बहुत important है अब next एक और चीज करने जा रहे हम लोग ध्यान से देखते रहेगा बस work done शुरुवात देखो कहां से करते हम लोग work done by conservative forces is equal to minus delta u तो dwc छोड़ा सा work is what minus du ठीक है अब ये w अगर हम लोग लिखें तो fe dot dr is equal to minus du minus du तो अब हम लोग यहाँ पर अगर du by dr लिखें fe को मानले की direction में dr लोग है तो minus du by dr minus du by dr तो fe is equal to minus magnitude wise अगर हम लोग देखें तो we can drive की force due to electric field force due to electric field is equal to minus du by dr अब इसको electric field में अगर आप convert करना चाहतें तो ये q by q by q into d e हो जाए q into e हो जाएगा basically this is not d हना ये तो पूरी जगे electric field fix है तो q into e अब यहाँ पर देखें यहाँ पर देखें यहाँ q into e लिखोगे ना तो q into e और dr तो वहीं बेच चुके हैं minus du by dr अब देखो यहाँ पर मैंने क्या लिखा था u is equal to qv तो यहाँ पर हम चाहें तो इसको लिख सकतें minus और dv by dr लिख सकतें माइनस q से q मतलब q से q cancel तो e एक तरीके से और बढ़िया लिखा जाता बच्छों minus dv by dr तो यह differential form है और यह integral form है तो दो form है बच्छो delta v is equal to minus of ed dot dr integral form और यह differential form है e is equal to minus dv by dr तो यह दोनों form आपको याद रहने चाहें तो ऐसा करने से फिर आप कुछ cases वाले problems कर लोगे ठीक है जैसे case 1 का problem है माल लिजे electric field आपको किसी question में x i ऐसे मतलब x component उसका electric field का y component electric field का z component ऐसे electric field दी गई है i j k component अब dr vector जो आपको दिया गया that is dxi plus dyj plus dz के ठीक है ऐसे दिया गया ठीक है और माल लिजे e x जो है वो function है x x की वज़े से भी change होता है y की वज़े से भी change होता है x direction के electric field x y z सब पर depend करती है e y भी ऐसे ही कुछ तो function है कोई नया function भाई या इसको g लिख देते है अलग-अलग function हो सकता है अलग-अलग direction पर ठीक है लेकिन x y z दोरों पर इसी तरीके से z भी हो सकता है कोई function हो भाई चांस ठीक है या एक ही function हो ठीक है और z में भी एक ही function से क्योंकि x y z तो component है तो इसका हमने क्या किया इसी का x component exi इसी का y component tyi j और dz के यहां से हम लोग पता कर सकते x component at any position x y z कहीं पर y क्या है वहां पर z क्या है वहां पर ठीक है तो इस तरीके से आपको electric field पता है तो अब देखें अब हम लोग यहां पर किस तरीके से potential निकाल सकते हो जो तो potential निकालने के लिए अब हमें क्या करना होगा एक reference point लेना पड़ता है तो यह देखिए p1 है और यह हमारा initial point है और यह p2 हमारा यह हमारा final point है ठीक है यह initial है यह final है तो हम लोग क्या लिखते हैं कि vf minus v i potential at f and potential at i is equal to minus of integral e vector dot dr vector ठीक है ऐसे है अब हम लोग क्या करेंगे vp2 minus vp1 is equal to minus integral ex i और यह dr इनका dot product करेंगे इसका dot product करी लेते होगे बच्चों ex dx e y dy और ez dz ठीक है अब क्या होता है integral जब हम लोग ले जाएंगे तो इसके अलग आपको वो रखने पड़ेंगे क्या बोलते है component इसके अलग component और इसके अलग component तो अब हम लोग यहां से लिख सकते कि vp2 minus vp1 is equal to minus of ex dx x1 से x2 ठीक है minus of integral y1 से y2 e y dy ठीक है because dy में जब आप इंटिग्रेट करोगे तो y के आपको वो limits चाहिए जब x में आप इंटिग्रेट करते हो तो आपको x के limits चाहिए होते हैं तो यहां पर जब हम लोग ez dz लिखेंगे तो यह z1 और यह z2 ठीक है clear है तो इस तरीके से आप electric field निकाल सकते हैं तो कुछ याद वाद करने वाली बात नहीं है एक तरीका है बस कि इस तरीके से किया जाता है ठीक है अब इसी के उपर हम एक question ले लेंगे तो आपको और clarity मिल जाएगी कि electric field और potential के बीच में relation वाले questions कैसे की जाता है तो मान लीजिए हमको electric field बच्चो दी गई है and that is given as x i plus yj plus zk ठीक है तो यह electric field हम लोगों ने दे दिया अब मान लीजिए हमारे पास initial point दिया initial point की जो value है वो क्या है ओ मान लीजिए हमने वो उसको represent कर रहे है तो उसके coordinates है 0,0 capital O है initial point है उसके coordinates है अब आ रहा है हमारे पास final point तो final point जो है वो है P और इसके coordinates है वो है 2,3,5 इसके coordinates क्या है 2,3,5 तो अब हम लोगों क्या है कि 0,0,0 पे जो potential है वो मान लिया गया कि वो 0 है और अब हम से पूछा गया कि भई potential निकालो 2,3,5 पे क्या निकालो potential at 2,3,5 तो अब formula कैसे है इसका कि VP और यह तो 0 ही है यहाँ पर ठीक है यह तो 0 ही है potential देखो 0 है यहाँ जीरो माइनस एक लिखो और X के coordinate देखो कि कहा से कहा जीरो से 2 और देखो कि X में क्या लिखा हुआ है X DX ठीक है फिर माइनस अब Y कहाँ चेंज हो रहा है जीरो से 3 तो लिखो YDY अब तो कर लोगे 0 से 5 ZDZ बस ठीक है अब हमें क्या करना है इसको integrate करना है तो VP is equal to minus of X square divided by 2 limits put करना अपने को 0 से 2 minus Y square divided by 2 0 से 3 minus Z square divided by 3 0 से 5 तो 2 का square 4 by 2 is minus 2 तो potential at P is equal to minus 2 यहां पर 3 का square is minus 9 by 2 5 का square is 25 by 2 ठीक है तो अब इसको हम लोग क्या कर सकते 34 by 2 यारी कि minus 17 तो minus 19 आपको potential at P आ जाएगा ठीक है कर पाए आप potential at P तो case 1 में क्या था कि electric field का function दिया रहेगा और आपसे potential पूँच रहे होंगे तो this is how कि electric field का function दे रहे हैं और आपसे एक initial point पे potential जो है दिया है final point पे potential पूँच रहे होंगे electric field दी गई है फिर potential आपसे पूच रहे हैं तो this is how you have to find out potential with the help of electric field अब here क्या है case 2 पे देखे case 2 अच्छो case 2 case 2 here potential will be given here potential will be given यहां पे क्या होगा potential given है and they will ask about point they will ask about field at some point they will ask about field they will about क्या पूचेंगे electric field पूच रहे होगे ठीक है तो फिर क्या करेंगे बच्चो अब देखे potential कैसे दिया रहेगा एक एक्जांपल लेते हैं हम लोग जैसे महां लीजे फंक्शन ओफ x y z का potential दिया गया जैसे यहां दिया गया x square y square z square ऐसे दिया है potential electric field हम लोगों ने देखा कि electric field जो होती है वह minus dv by dr होती है अब इसको कैसे लिखते हैं अब यह देखो e क्योंकि vector होता बच्चो तो minus dv by dx i minus del v by del y j minus del v by del z k ठीक है और अब e हम लोग यहां पर रख रहें तो इसको आप जब differentiate करोगे x के respect में तो y square z square को constant रखोगे तो यह आएगा minus 2xy square z square i यह उल्टा हो जाएगा यह इसमें y square को आप differentiate करोगे तो this will become minus 2yx square z square और यहां पर और i और k को नहीं बोलना क्योंकि electric field जो होती वो vector quantity होती यह जे था ठीक है अब यहां पर z के respect में करने जाओगे तो minus 2 times z x square y square k vector यह हमारा जो है electric field आ जाएगी ठीक है समझ में आरी बात यह electric field आ जाएगी तो minus 2xy square z square i minus 2y x square z square j minus 2z x square y square k ठीक है तो यह आप जो है यहां पर देखें अब हमें क्या करना यहां पर बस यही करना अगर value value दी होती है कि यहां पर electric field निकाल हो तो x y z की value रख देते हैं पर इस तरीके से करना है कर क्या रहें लोग z के respect में differentiate others as constant यही डेल का मतलब होता है पहले भी आपने work energy power में भी इस तरीके के concepts देखें ठीक है वी को x के respect में करो बाकी को treat करो as they are constant तो y square z square को मैंने छुआ भी नहीं मैंने x square को 2x लिख दिया माइनस sign तो अपने आप ही रहता है definition की वज़े से फिर y square का 2y लिख दिया बाकी x square z square as it is है फिर यहां पर भी देखो x square y square को as it is रख दिया और यहां पर 2z होता है so this is how you have to treat काफी question ऐसी वर्मा में दिये गया बच्छो ठीक है तो आप अराम से जो है कर सकते बहुत सारे problem इसके उपर अब next concept पर हम लोग जा रहे है that is electric potential energy ठीक है तो next concept that we are going through is electric potential energy ठीक है तो ज्यादा मुझे कुछ समझाना नहीं है the potential energy the potential energy possessed by system possessed by system of system of point charges मालो मने दो point charges ले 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 two point charges q1 and q2 q1 and q2 separated by distance separated by distance separated by distance or is the work required is the work required is the work required to bring them to bring them to this arrangement to this arrangement to this arrangement from infinity the electrostatic potential energy the electrostatic potential energy the electrostatic potential energy is given by energy is given by is given by u is equal to q1 q2 by 4 pi epsilon not r ठीक है तो समझ में आ रहे है तो it is the basically यह भी लिख लो note it is the work done it is the work done in bringing in bringing charge in bringing in bringing q2 charge from infinity from infinity in the field of q1 in the field of q1 ठीक है बच्छो तो electric potential energy बारे में बात करते है तो potential energy possessed by system of two point charges system of two point charges q1 and q2 separated by distance r is the work required to bring them to this arrangement from infinity the electric potential is given by अब देखो क्या है अब जैसे potential को define किया था तो आप देखो वो potential energy पर charge था जो definition थी उसकी तो q1 charge यहां पर रखा हुआ है और q1 charge को जैसे आरेंजमेंट बनाने को मतलब यह है कि पहले क्या है कुछ नहीं था तो आप लेकर आ रहे हो q1 तो आपको किसी के विरुद कामी नहीं करना है तो आप खहीं पर भी ले जाके q1 रख दो कोई work done नहीं होगा जब कोई field ही नहीं है तो work done क्या होगा अब लेकिन आपने जैसे q1 को set up किया तो electric field एक generate होगी बच्चो चारो तरफ अब जब आप दूसरा charge ले रहे हो q2 इसके पास लाने की कोसिस कर रहे हो तो यह इसकी electric field आपको जो है resist कर रहे है तो आप उसके खिलाफ work done करते हो तो जब आप work done करते हो यहां तक जितना भी work done करते हो जो इनके बीच की दूरी r हो जाती हो अच्छो तो वो work done जो हम लोग लिखते हैं as a potential energy that is q1 q2 by r k 1 upon 4 pi epsilon not q1 q2 by r this is what it is और देखो अगर minus charge होगा तो minus तो charges को हमें कैसे लेना है with sign potential energy निकालते वक्त हमें charges को लेना है with sign यह pair of charges के लिए बच्चो defined रहता है तो यह आपे लिख लीजे note note लिख लीजे while while writing potential while writing potential while writing potential or potential energy charges must be multiplied with their sign charges must be multiplied with their sign multiplied with their sign with their sign ठीक है अब चलिए एक figure दिया है आपको I don't know which question is जो भी electric potential energy के पहला question बच्चो यह electric we have to find electric potential find electric potential अपने को find out करना है ठीक है we have to find out the electric potential तो we we have to find the work done find the work done potential energy potential अपने कर दो है find the work done by agent agent to assemble them to assemble them to assemble them them as in figure as in figure ह Eck आउ ये Q1 अगर है ये Q2 छार्ज है और 2 in तो इनके बीच की दूरी X है, इनके बीच की दूरी Y है, इनके बीच की दूरी Z है, यह A है, यह B है और यह C है, ठीक है? अब देखो, जो भी work done by agent है, वही आपकी electric potential energy है, उसको per unit charge आप divide कर दो, तो that is potential, ठीक है? तो work done by agent, कभी-कभी work done by electrostatic force भी पूछ लेते हैं, तो माइनस कर देना है आपको, तो हम क्या निकालेंगे, work done by agent निकालने जारे हैं, अब देखना, समझना, कैसे करते हैं हम लोग, बहुत simple होता है, तो ध्यान से समझेगा, तो सबसे पहले आप मानिए, इस system को आपको बनाना है, तो पहले तो Q1 लाने में कोई work नहीं होगा, ठीक है, यहां कहीं से भी ले आओ, infinity से लेके आओ, जब कोई field ही नहीं है, कोई इसको resist ही नहीं करेगा, जब हम इस Q1 को ला रहे होंगे, तो work done in bringing the Q1 from infinity to this point is 0, लेकिन बच्चो दिक्कत तब हो चाहेगी, जब Q2 को होगी, तो formula क्या बोलता है, कि आपको K times Q1, Q2 उनके बीच की दूरी से divide कर दो, ठीक है, अब कोई दिक्कत की बात नहीं है, Q1 और Q2 इस तरीके से रखे जा चुके हैं, इनके pair के बीच की potential energy आ चुके हैं, के Q1, Q2 by X, अब next है, देखिए Q3 को जब हम लोग लेके आ रहे हैं Q3 को लेकर आ रहे हैं, जब हम लोग, तो Q3 को लाने में देखिए, एक तो A1 की वज़े से, जो potential, वो है, क्या कहते हैं, electric field उसकी वज़े से work done भी लिखना पड़ेगा, और साथ में Q2 की वज़े से भी लिखना पड़ेगा, तो हम लोग जो है, इस Q1 की वज़े से लिखने बाई Y, और next है, KQ2 into Q3 divided by Z, तो समझ में आया है, यह work done by agent है आपका, तो KQ1 Q2 divided by X, प्लस KQ1 Q3 divided by Y, प्लस KQ2 Q3, तो Q3 लाने में इसका भी resistance, इसका भी resistance, दोनों के विपच्च में काम करना है आपको, तो इसलिए आपके पास यहां पर देखेगा, कि कितने टर मारे हैं, तो तर्म यहां पर हमारे पास आ रहे हैं, ठीक है, कर पा रहे हो आप, कर पा रहे हो बच्चो, तो असान है, I think, तो next, next system बनाओगे बच्चो, question number two का system बनाते हैं, इसमें भी आपको work, work done by agent to assemble the system, to assemble the given system, book वगयरा में भी question करना, to assemble the given system, करने का तरीका में बता रहूं, language of books वगयरा में आपको बहुत सारे question मिलेंगे, तो work done by agent to assemble, electrostatic अगर पूछें, क्या है, work done by electrostatic minus लगा देना, बाकी पूछें कि इस पूरे का potential energy क्या है system का, तो वो भी work done by agent ही होता है, potential क्या है, इस point की, तो potential energy divided by unit charge, जो भी मनलब charge आप ला रहे हैं, पहले potential energy सब की लिख लो, फिर आपको क्या करना है, charge से divide करना है, ठीक है, तो एक square बनाना है, इस बार we have to make one square, तो यहाँ पर हमारे पास है Q1 charge, यहाँ पर हमारे पास है Q2 charge, यहाँ पर हमारे पास है Q3 charge, और यहाँ पर हमारे पास है Q4 charge, ठीक है, इन दोनों के बीच की जो दूरी है, ठीक है, वो कितनी L दी गई है, यह भी L, यह भी L, यह भी L, यह भी L, इनके बीच में रूट 2L, इनके बीच में रूट 2L, अब हम लोग जब Q1 लेकर आते हैं, तो यह आप सोच लीजे कि Q1 को लाने में कोई work done नहीं होता है, तो work done by agent, potential energy, जो बोलना चाहो वो बोलो, तो Q1 को लाने में कोई work done नहीं करना पड़ता, क्योंकि किसी की भी potential, किसी की भी field नहीं होती है, फिर जब Q2 को लेकर आते हैं, तो Q1 की वज़े से दिक्कत होती है, तो हम लोग लिखते के Q1, Q2 उनके बीच का जोड़ी gap है, ठीक है, L दूरी है, तो के Q1, Q2 by L, बस उस समय त Q1, Q3 और इनके बीच की दूरी है root 2 L, लिख दो हिया, और फिर आप देखे, इसके साथ लिखे, के Q2, Q3 उसके बीच की दूरी है L, ठीक है, तो Q3 लाने में सारे नाटक हो गए, बच्चों, अब next नाटक starts for Q4, तो Q4 का तो Q1 को भी देखना, Q2 को भी देखना, Q3 का देखन और Q2 के बारे में जब लिख रहे होगे बच्चों, तो that times, that will be Q2, Q4 divided by root 2 L, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, तो टोटल छे टर्म यहाँ पर बच्चों आपको लिखने पड़े, जिसमें से 2 root 2 L और बाकी के टर्म जो है, आपको L वाले दिख रहे है, चार टर्म, त तो आपको क्या करना है, 3C2, NC2, इसको कहते है, NC2 shortcut, लेकिन यह तभी आप अप्लाई करिए, जब सारे चार्ज एक जैसे हो, मतलब एक, एक, मतलब सारे positive हो, एक polarity के चार्ज हो, ठीके, टर्मी नहीं मिल रहा था, एक polarity के चार्ज हो, यानि कि सारे अगर positive हैं, तो अपन को use करना है, method, जल्दी से आप लिख सकते हो, या सारे negative, मतलब एक सारे होगी, एक plus, एक minus है, तो देखे, जब हम लोग इस तरीके से करते हैं, तो मतलब लिखने वाले बच्चे लिख भी लेते हैं, वैसे भी आप जब logic समझ जाओगे, तो आप लिख भी सकते हो, लेकिन गलत होने का चांसे से रहता है, इसलिए आपके वल सारे plus हों या सारे minus हों तो इसको use करेंगे, तो कोई दिक्कत नहीं आए, तो 3C2 आपको निकालना आते ही, कि 3C2 किसके बराबर होता है, वच्चो 3C1 के बराबर और वो होता है 3, यानि कि कुल मिलाके 3 term आएगा, कुल मिलाके क इतने चार्ज हैं, तो 4C2, 4C2 मतलब 4 into 3 upon 2 into 1, तो 2 यानि कि 6 term आएगा, गिनों जाना, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 term लिखने पड़ेंगे, यह हमें पता चलिए कि we will have to write the 6 term, अब देखो, जिनके बीच की दूरी L, L हैं सारे pair, तो 4 हैं, देखो, 1, pair, 2, pair, 3, pair, 4, अलग-अलग pair, 4 है, सबके में नीचे L लिख दो, charge को multiply करो, L लिखो, charge को multiply करो, देखो, दो ऐसे आपके पास diagonal बच्चो यहां बन, तो वो diagonal यानि की Q2 और Q4 के बीच में root 2L है, उनका भी लिखो, और फिर इनका भी root 2L, तो आप जल्दी से बच्चो लिख सकते हो, ठीक है, तो चले हम, तो question number 3 क सबसे मिलेंगे, पहले हम लोग अपने मजबूती प्रदान करने वाले सवाल कर लें, ठीक है, फिर आप लोगों से भी मिलेंगे, इसा नहीं आपको छोड़ेंगे, ज्यादा नहीं है बच्चो आप, यह 4-5 सवाल और करने, बस और क्या है, और ही क्या जीवन में सवाल तो चार्ज जो है हर वर्टेक्स पर वच्चो रखा हुआ, क्यू यहाँ पर भी, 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 क्यू करने को इस तरीके से चार्जेस को एसेंबल करने में कितना वर्क डन करना पड़ता है यह चीज हमको लिखनी है तो टोटल जो टर्म आएंगे सबसे पहले आप फाइंड आउट करो अब कैसे लिखें 28 कोई दिक्कत की बाद नहीं हर पियर के बीच में कैसी कैसी डिस्टेंसे यह देखो A-distance, root 2-A distance वाले लोग है और root 3-A वाले distance कितनी side होती हैं बताओ वए कितनी side होती, 8 side होती है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 होती है कि 12 होती है चार चार आठ नौ दस ग्यारा बारा जो है साइट सोती है तो बारा हम लोग टर्म लिखेंगे भई ये वाले जिनमें L आएगा तो हम लिखेंगे 12 K Q स्क्वार डिवाइड बाई L ठीक है लिख लोगे भई बारा टर्म होंगी जिनमें L दूरी होगी इसके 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 सब चार सेम रखें तो answer लिखना असान है चार कितनों के बीच में root 12 हर face में हर face में 2 होते हैं जिनके बीच में root 12 होता है ठीक है तो कितने faces हैं 6 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 faces तो कितने pairs, 12 pairs उनके बीच के दूरी के टी, root 2L, ठीके, तो लिख दो वाई बारा के इस्क्वाइड रिवाईडेड वाई रूत 2L, कितने डाइगनल हैं, कितने डाइगनल हैं, बड़े वाले, एक और दो, वस दो, दो है कि چार, इनके बीच में एक, ठीके, इन दोने बीच में एक, फिर इन रूट 3L अब देव लो 12 12 24 28 अरे समझ में आ रहा है एक उधर एक इधर solid state पड़ो जाके एक उधर एक इधर ठीए फिर एक उपर एक नीचे दो गए अरे की वाली डाइगनल में देखो यही वाली रूम पकड़ो अपना एक उपर चार्ज एक नीचे तो एक उपर वाला इध इधर वाले भी तो देखोगे इधर यह और यह और यह और यह ना एक रूम में बैट के देख लो सबसे बड़ी डाइगनल सब पता चल जाएगा आपको तो कितनी जल्दी हम लोगों ने यह कर दिया potential निकालने का बिल्कुल फटा-फट ढंग से हराँ तो ठीक है चले अब पीछे चलते हैं सब कोश्यन निप्टा देते हैं हम लो कुछ कुछ कोश्यन है यह आप से होने चाहिए अथिन स्पेरिकल कंड़क्टिंग शेल ऑफ रेडियस और हैस चार्ज क्यू चलिए भी यह स्पेरिकल सेल वाला कोश्यन किया था आपने अब उस सेल में कोश्यन है थ आउटर क्या है भी स्मॉल क्यू चार्ज रखा है तो अलेक्ट्र स्टाटिक पोटेंशल अट पॉइंट पी अट डिस्टेंस आर बाइट तू दूरी पर आपको लिखना है तो बहुत आसान है बहुत बहुत सरल बहुत सरल इसकी वज़े सेंटर माना जाएगा बच्छो ज डिवाइड़ वाई आर वाई टू यह पॉटेंशल है प्लस इसकी वज़े से दूरी कितनी है आर तो क्यू बाई आर ठीक है क्योंकि फिर इसका तो आपको पुटेंशल यहीं इसी पॉइंट का ही लिखना पढ़ता है पढ़ता है गया था तो एंसर के आएगा आएगा r plus small k q by capital r ठीक है अब इसको 1 by 4 pi epsilon not कर दो अना तो 2 q upon 4 2 q upon 4 pi epsilon not और यहां पर k q by r यह k है q by r तो d option d is correct बच्चो option d is correct देखा कितना असान option d is correct तो बहुती बढ़िया next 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 two concentric spheres two concentric spheres of radius r and r तो एक capital r माले हमने और एक छोटा वाला concentric है तो यह capital r है small r है have similar charges with equal charge density the electric potential at the common center is खीक है तो electric potential at the common center है तो आपको पता होगा कि हम लोगोंने निकाला था बच्चो यहां पर तो o पे क्योंकि बाहर ही हैं तो sigma इसके लिए अरे sigma r by epsilon naught plus इसके लिए sigma capital r by epsilon naught ठीक है तो electric potential at the common center direct formula already done in lectures ठीक है formula देख लो जाके और इस तरीके से आपको निकालना होगा ठीक है तो fast forward में बच्चों कोशन कर रहे हैं so देखे an electron of mass and charge is accelerated from rest very important question ठीक है अब इसका direct answer पता रहता बच्चों को थोड़े दिर बाद to a potential difference v in vacuum its final speed will be अब देखो work energy theorem लगा सकते हो potential difference created charge को जब an electron electron के वज़े से ठीक है तो electron rest से आया है तो final speed पूछ रहे हैं तो देखे जो potential difference के द्वारा किया गया work done e delta v तो ev लिख देदे हम लो ev ये क्या है work done potential difference तका है work done is equal to change in kinetic energy that is half mv square बुलो है work done by the agent is what ev work done by the agent is what charge को multiply गरो potential difference पाओ you will be getting that and that entire work done is equal to change in kinetic energy accelerated from rest through a potential difference तो ये work done है and that is equal to what half mv square so from here can we not find out the velocity speed तो 2 ev by m का under root is v ठीक है तो आगया 2 ev by m ठीक है work done is equal to change in kinetic energy that's it work done is potential difference into charge तो आगया भी है option a next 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 इसको क्या करना है the work done required to put the four charges at the corner of a square of side a as shown in the figure तो इसमें से कुछ plus हैं कुछ minus हैं तो अलग-अलग है आपको यहां पर लिखना पड़ेगा बच्चो ठीक है यह a तो पूरे के लिए आपको लिखना है इसके लिए पूरे के लिए लिखना है पूरे के लिए बताओ कैसे एक-एक को लाओ और लिखो तो पहले लेकर आओ एक को तो इसकी वजह से वी work done by agent यहां लिखता हूं work done by agent जब हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पर आएगा 0 ठीक है इसको लाने में 0 फिर इसको यहाँ लाने में हमें क्या करना पड़ेगा minus k q square divided by a minus k q square divided by a इसको लाने में पहला ही है तो यहाँ तक आपको ऐसे लाना होगा अब next लेकर आते हो चो 1 और 2 की वज़े से 3 को लिखना पड़ेगा तो इसको लिखना पड़ेगा k q square divided by root 2a root 2a ठीक है बोलो यहा root 2a k q square divided by root 2a और इसके वज़े से आएगा minus k q square divided by a तो एक इसकी वज़े से लिखा और एक इसकी वज़े से 2 की वज़े से 6 term होने हैं 3 term आ चुके हैं चौते भाई साब को लाएंगे तो इसको 3 की वज़े से दिक्कते हैं तो इसके लिखना पड़ेगा minus k q square divided by a फिर minus k q square divided by a और इसके लिखना पड़ेगा plus plus k q square divided by root 2a 1, 2, 3, 4 तो इसको लिखा जाएगा minus 4 k q square divided by a और इनको 2 हैं तो यहाँ पे लिखा जाएगा plus 2 k q square divided by root 2a तो उपर आ जाएगा आपका root 2a ठीके बूलो बूलो तो minus 4 k तो 4 into 4 2 into 6 तो यह 2 k square divided by root 2a तो मुझे तो नहीं लग रहा है यारी इसमें से कोई option सही है देख रहा हूँ मैं तुमको भी लग रहा है कुछ सही है k को लिख लो वही और क्या करें अब यह देखो यहाँ पर root 2a हैं तो इस root 2 से इसको cancel कर लें तो उपर तो root 2 हो जाएगा अब k q square by a को common ले लो अच्छो k q square by a को common ले ले तो यह root 2 minus 4 आ रहा है अब इसको मैं लिख लेता हूँ यह 1 upon 4 pi epsilon 0 अच्छो 2.6 कहीं ना आ जाए चेक करना पड़ेगा वही minus लेकर आओ बाहर तो यह 4 minus root 2 हो भी सकता है 4 और 1.4 होता है ना दस चार छे हाँ लो वाई आ गया गजब है लो minus 2.6 q square upon 4 pi epsilon 0 जो लग रहा था कि 2 into 6 तो नहीं लिखा है ठीक है वाई minus of b option correct हो अच्छो कौन सा option correct होगा b आ गया समझ में कुछ भी नहीं था एकदम आसान था अना तो यह वाला तुम लोग किया ही बच्छो electric field निकालनी potential दिया है ठीक है पता है न क्या करते dv by dx चलो यह पहले x component में लिखता हूँ अच्छो x component लिखने के लिए e वैसे तो minus del v by del x i minus del v by del y j minus del v by del z k ठीक है तो फटा फट del v by del x करो तो मतलब x के respect में differentiate को तो minus two x y minus three x तो ऐसे रहेगा z q तो minus से plus कर दें हूँ अच्छो तो two x y plus z q एरे यह तो b है ठीक है b है b correct है बागी करने को मैं कर सकता हूँ तो y के respect में जब करने जाओगे तो केवल यही बचेगा आपके पास यहां तो कहीं y है नहीं तो जब differentiate करोगे तो constant है सब तो यह plus x square आजाएगा z के respect में करने जाओगे तो केवल यही यह सारे 0 हो जाएगे तो यह 3z square ठीक आगया तो बस खतम खेल है तो यह question और करना अब नहीं हो three charges q naught minus q and minus q are placed at the vertices of an isocellus right angle triangle यह l root 2 है यह l है यह l है as so the net electrostatic potential energy is 0 if q naught है तो भाया सबके लिए electrostatic potential energy लिख लो लिख लो यह work done by agent पहले के लिए 0 फिर q naught को लेकर आते हम लोग तो k q naught minus q upon l अकेले इसको लेकर आए फिर plus फिर इसको लेकर आए भई तो यह क्या हुआ k q square divided by root 2 l और इसकी वज़े से लेकर आए तो यह आ रहा है इसकी वज़े से लेकर आये तो यह कितार है इसकी वज़े से लिख लिए ना भई इसकी वज़े से लेकर आये हो तो कटो क्यू से इस क्यू को काटो तो आपके पास तो यह फोर रूट्टू हो जाएगा उसी तरीक लिखते हैं या तू क्यू और फोर रूट्टू का मतलग सोला अंदर भेजो रूट के दो अरे वा मिल गया तू क्यू अपॉन रूट थर्टीटू ठीक है तो हमारा बी ऑप्शन सही है बी ऑप्शन ठीक है तो इसी के साथ आ पोटेंशिल एनरजी के कॉंसेप्ट को भी सीख रहे होगे तो चलिए बच्चो बाई-बाई, see you guys, have a great day